नमस्कार, AajKaMudda chhattisgarh में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है सत्र पर सियासी संग्राम। तो छत्तीसगढ़ विधानसभा का मानसून सत्र 22 जुलाई से आरंभ हो रहा है, जो कई मायनों में बेहद खास रहेगा, जिसमें सत्ता पक्ष कई अहम विधेयक लाने की तैयारी कर रहा है, तो विपक्ष हर दिन एक मुद्दे पर स्थगन प्रस्ताव की तैयारी कर रहा है। यानी इसी से आप समझ सकते हैं कि टसल कितनी गहरी होगी और दोनों ही दल एक कटघरे में खड़ा करने की सत्ताधारी दल को रणनीति बना रहा है, तो दूसरा विपक्ष के आरोप प्रत्यारोप को डिफ्यूज करने के साथ नए विधेयक लाने की तैयारी में। आज इसी पर बात करेंगे। पहले देखिए ये स्पेशल रिपोर्ट, फिर हम आगे बढ़ेंगे डिबेट की तरफ।
छत्तीसगढ़ विधानसभा के मानसून सत्र में इस बार बलौदाबाज़ार हिंसा, रायपुर में गोलीबारी और किसानों को खाद की किल्लत समेत तमाम मुद्दों पर जोरदार हंगामा सुनाई देगा। 22 जुलाई से शुरू हो रहा सत्र महज पाँच दिनों का होगा, जो बेहद खास होगा। राज्य बनने के बाद से पहली बार ऐसा होगा जब सदन में बृजमोहन अग्रवाल नजर नहीं आएंगे। उनके स्थान पर मंत्री केदार कश्यप संसदीय कार्य मंत्री की भूमिका निभाएंगे। इस छोटे सत्र में सरकार कई अहम विधेयक लाने की तैयारी में है, तो विपक्ष भी हर दिन एक मुद्दे पर स्थगन प्रस्ताव लाएगा। सत्र पर सियासी संग्राम, महज पांच दिनों का होगा विधानसभा का मानसून सत्र। मानसून सत्र में नौ सौ छियासठ सवालों की होगी बौछार। हर दिन स्थगन के जरिए विपक्ष बोलेगा धावा। परफॉर्मेंस के हिसाब से घिरेंगे मंत्री। तारांकित चार सौ पंचानवे और अतारांकित चार सौ इकहत्तर सवाल। सत्र में पहले दिवंगत सदस्यों को दी जाएगी श्रद्धांजलि। सरकार कई अहम विधेयक करेगी पेश। मानसून सत्र को लेकर पक्ष विपक्ष भी तैयारी में जुटे हैं। सत्ता पक्ष ने सभी सवालों का जवाब देने के लिए खुद को तैयार बताया, तो वहीं कांग्रेस 21 जुलाई को विधायक दल की बैठक कर सरकार को सड़क से लेकर सदन तक घेरने की रणनीति बनाएगी।
देखिए, आज कांग्रेस पार्टी के जो हालात है वो किसी से छुपा नहीं है। विधानसभा का सत्र होने वाला है, आए विधानसभा में अपनी बातों को रखें। सरकार उनके एक-एक प्रश्नों का जवाब देने के लिए तैयार है और पूरी तैयारी सरकार के तरफ से है एक-एक मुद्दे का जवाब देने के लिए।
बिल्कुल मानसून सत्र में इस पाँच दिन में कांग्रेस पार्टी के विधायक, कांग्रेस पार्टी के तमाम हमारे विधायक साथीगण आक्रामक रूप से मुद्दे रखेंगे। मुद्दों की कमी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी हमारी तमाम मुद्दों को जवाब देते देते थक जाएगी। इसलिए कांग्रेस पार्टी ने रणनीति बनाया कि हमारे एमएलए सड़क के अंदर विधानसभा के अंदर लड़ेंगे और कांग्रेस पार्टी सड़क के बाहर लड़ेगी।
छत्तीसगढ़ विधानसभा सत्र कई मायनों में खास होगा। विपक्ष इस बार बलौदाबाजार हिंसा और बिगड़ती कानून व्यवस्था जैसे मुद्दों पर सरकार को घेरने के मूड में है, तो वहीं सत्ता पक्ष भी सरकारी योजनाओं को ढाल बनाकर विपक्ष के आरोपों का जवाब देता नजर आएगा। ऐसे में ये तय है कि सदन की कार्रवाई हंगामेदार तो होगी ही, काफी दिलचस्प भी होगी।
चलिए तो सत्र पर सियासी संग्राम और अब डिबेट की तरफ हम रुख करते हैं। जो मेहमान हैं उनसे मुलाकात कर लीजिए। मेरे साथ हैं, हमारे साथ हैं श्रीचंद सुंदरानी जी, पूर्व विधायक हैं बीजेपी के, सौम्य शालीन व्यक्तित्व, बहुत स्वागत उनका। उनके चिर परिचित संगी और अनुज धनंजय सिंह ठाकुर हैं, वो भी उसी छवि के प्रतिनिधि कांग्रेस के राजनेता हैं, प्रवक्ता हैं, बहुत स्वागत उनका। और प्रकाश चंद होता सर हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं और छत्तीसगढ़ी नहीं राष्ट्रीय राजनीति के भी हर पहलू को बहुत करीब से देखते और समझते हैं। होता सर, कैसे देखते हैं आप इस सत्र को जहां मुद्दे हैं, काफ़ी ताकत से मुद्दे उठाने की बात कांग्रेस कर रही है। दीपक बैज को आप भी सुन रहे होंगे कि सदन के भीतर विधायक और सदन के बाहर सड़क पर कांग्रेस, हम लड़ेंगे। लड़ने के अलावा कोई विकल्प और दूसरा रास्ता भी नहीं है, क्योंकि छत्तीसगढ़ Madhya Pradesh की तुलना में कांग्रेस के प्रति कुछ झुकता अधिक है, ये बात हम पहले भी कह चुके हैं। इसलिए कांग्रेस को वहां लड़ाई से ही वापसी करने का रास्ता उसके लिए खुला है। क्या लगता है आपको कि इस सत्र में संग्राम वाकई जबरदस्त होने के आसार हैं?
सर जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो सवाल आप पूछे बहुत महत्वपूर्ण है।
सर जी।
और जो छत्तीसगढ़ की कांग्रेस पार्टी है वो अपनी पूरी ऊर्जा राहुल गांधी का जो पहले दिन का जो सत्र था लोकसभा में और उसी से ऊर्जा लेगी।
हम्म
जिस तरह से राहुल गांधी ने अपने बातें रखे, वो कांग्रेस के सारे सिपाहियों को एक नए ऊर्जा, नए दिशा दे रही है। वो दिशा ये दे रही है कि तुम भी बिना परवाह किए, बिना लाग लपेट के सबके खिलाफ कूद पड़ो, परवाह ना करो कि क्या होगा नहीं होगा, क्योंकि एक ही रास्ता बचा है, इसके अलावा और कोई विकल्प नहीं है कांग्रेस के पास।
हम्म जी जी। हम्म
पिछले बार अब हम देखे थे विधानसभा के सत्र में एक बार रिहर्सल हो चुकी है मंत्रियों की कि किस तरह से सदन को फेस करना है, जवाब कैसे देना है और कैसे बचना है।
हम्म
तो इस बार दोनों के लिए ऐसा नहीं है कि नया होगा, और कांग्रेस भी कम नहीं है। कम अगर कोई आंकेगा तो बड़ा सा उन, उनका भी है, ऐसा नहीं कि छोटा सा कुनबा हो गया, नहीं है, सत्ता पे नहीं है लेकिन मजबूत विपक्ष है। और दूसरी तरफ सत्तारूढ़ दल में एक चीज की कमी, एक चीज कमी रहेगी, वो है बृजमोहन जी की।
जो सत्र के समय सदन के अंदर की जो रणनीति रहती है विपक्ष को अपने साथ ले जाने की, वो भूमिका इस बार कौन निभाएगा वो देखना होगा। तो कुछ खामियां हैं, कुछ कमियां हैं, और साथ में जो उत्साह कांग्रेस के पास है उसकी ठोस रणनीति हो सकता है आज और कल बीजेपी अपने विधायक दल के बैठक में इस बात को सुनिश्चित करे कि कैसे उसको बचाया जाए इस प्रहार से, और उनके ऊपर, विपक्ष के ऊपर और विशेषकर कांग्रेस के ऊपर किस तरह से हावी हुआ जाए।
हम्म।
लेकिन जो मुद्दे हैं, जैसे बलौदाबाजार का है मुद्दा, एक ऐसा है जिसमें बहुत किसी के खिलाफ सरकार आरोप नहीं लगा सक रही है।
बिल्कुल जी।
जी।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा सर। और छत्तीसगढ़ के इतिहास में, ख़ास तौर से 24 साल इतिहास में जब से वो राज्य बना है, मुझे लगता है कि नक्सली हिंसा को अगर छोड़ दें तो नगरीय हिंसा, किसी नगर में छत्तीसगढ़ के ये हिंसा की पहली और चौंका देने वाली घटना है। और क्यों हुई ये जांच चल रही है, लेकिन इसकी तह तक पहुंचना चाहिए कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, और बहुत चौंका देने वाला विषय है। सुंदरानी जी, बहुत बखूबी बात रखी है होता सर ने अपनी कि राहुल गांधी कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन तो बने हैं कांग्रेस के लिए कि लड़ने के अलावा आपके पास कोई विकल्प नहीं है, आप लड़ेंगे। जो कहा भी जाता है अंग्रेजी में कि attack is the best defence, आक्रमण ही सबसे बेहतर सुरक्षा है। तो आपको भी अपनी सुरक्षा भी करनी है, जवाब भी देना है और बताना भी है कि बीजेपी क्यों एक ऑर्गेनाइज्ड पार्टी है। और जिस तरह से होता सर बता रहे थे कि मंत्रियों की अच्छी तैयारी भी हुई है। जी
निश्चित रूप से शरद जी, मैं होता जी को भी सुना, दीपक बैज जी को भी सुना। दीपक बैज जी कह रहे थे कि हम विधायक दल अंदर लड़ेगा, विधायक पार्टी बाहर लड़ेगी।
हम्म।
निश्चित रूप से हमारे विधायक दल की बैठक अभी चल रही है माननीय मुख्यमंत्री जी के निवास पे और सारी रणनीति तैयार की जा रही है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कांग्रेसी मित्रों से, उनके पास कौन सा मुद्दा है? सात महीने की हमारी सरकार है, सात महीने में जितना काम इस सरकार ने किया है, विष्णुदेव जी की सरकार ने, शायद भूतो न भविष्यति। पाँच साल कांग्रेस की सरकार भ्रष्टाचार, शराब घोटाला और अन्य बहुत सारे घोटाले, चाहे वो रेत घोटाला हो, कोयला घोटाला हो, बहुत सारे घोटालों की लंबी सूची इनके खिलाफ है। ये अपने महादेव सट्टा ऐप तक के ये अपने आरोपों से ही उभर नहीं पाए हैं। कांग्रेस पार्टी अंदर से टूटी फूटी है, बाहर से भी टूटी फूटी है। न इनका साहस बचा, इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार इन लोगों ने किया है कि आज इनकी इनका साहस ही नहीं है कि किसी से आंखें मिला के विरोध कर सके। रहा दूसरी ओर हमारी सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने महतारी वंदन योजना लागू की, क्या उसका विरोध करेंगे ये लोग? या किसानों को इकतीस सौ रुपये में इक्कीस इक्कीस क्विंटल धान खरीदने का काम अगर किया है तो विष्णुदेव जी की सरकार ने किया है, क्या उसका विरोध करेंगे? हमने प्रति मानक बोरा पचपन सौ रुपये तेंदू पत्ता तोड़ने वालों को दिया है, क्या ये उसका विरोध करेंगे? आज इनके पास मुद्दा कहाँ है? बहुत ईमानदारी से सरकार चल रही है, एक भी आरोप इनके तरफ से लगाने की क्षमता इनमें नहीं है।
चलिए मैं समझता हूं। जी जी
अपनी राजनीतिक स्थिति को बचाने के लिए, अपने आप को दिल्ली के सामने प्रस्तुत करने के लिए ये विरोध करेंगे, लेकिन ये विरोध भी नहीं कर पाते।
जी,
विरोध की क्षमता कांग्रेस में बची नहीं है।
चलिए चलिए चलिए। धनंजय जी, एक तो कहना यह है कि मुद्दा नहीं है आपके पास, बीजेपी का कहना है। दूसरा कहना है टूटी फूटी कांग्रेस कैसे एकजुट हो सकती है, आपको तो विरोध करना भी नहीं आता। बड़े भारी भरकम आरोपों के दायरे में लाने की कोशिश की है सुंदरानी जी ने बीजेपी की तरफ से कांग्रेस को। जी जवाब दीजिए।
देखिए द्विवेदी जी, भारतीय जनता पार्टी की स्थिति क्या है प्रदेश में किसी से छुपा नहीं है। छह महीने में इस सहाय सरकार को प्रदेश की जनता असहाय सरकार कहना शुरू कर दी है। सुंदरानी जी पूछ रहे थे इनके पास क्या मुद्दा है। हमारी सरकार ने ऐसा काम किया है कि भूतो ना भविष्य तो ठीक बात कह रहे हैं। साय सरकार में जो अभी घटनाएं हुई है ना तो भूतकाल में होगी ना भविष्य काल में होगी। अरे कलेक्टर और एसपी के कार्यालय को जला दिया गया, ये देश का पहला मामला है। हम तो कहेंगे कि भविष्य में भी कोई इस प्रकार की घटना इस देश में ना हो। एक निकम्मी सरकार है जो कानून व्यवस्था को संभाल नहीं पा रही है। अंतर्राष्ट्रीय जो गैंगस्टर हैं वो प्रदेश में आकर लोगों के घर में गोलियां चला रहे हैं। हम तो कहेंगे भविष्य में ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए जो शायद सरकार में हो चुका है। यहाँ पे आप देखेंगे मॉब लिंचिंग की घटना हो जाती है, तीन निर्दोष लोगों को भारतीय जनता पार्टी के अनुषांगिक संगठन के लोग इतना मारते हैं कि वो उनकी मृत्यु हो जाती है और कानून उसको न्याय नहीं दिला पा रहा है। हम तो कहेंगे ऐसी घटना नहीं होनी, नहीं होनी चाहिए। पूरे प्रदेश में एक ऐसा दौर आ गया है द्विवेदी जी कि सूर्यास्त के पहले नागरिक अपने घर जाना चाहते हैं और निकलने से डर रहे हैं। व्यापारियों पर कब गोली चल जाए कोई ठिकाना नहीं है। बिजली की महंगाई को लेकर अभी तो मेरे साथ बैठे हुए सुंदरानी जी, बिजली की महंगाई और जीएसटी की अनियमितता को लेकर, चूंकि ये व्यापारी संगठन से भी जुड़े हुए हैं, ये तो खुद लोगों को लेके गए थे साय जी के पास में कि समस्या का निराकरण कर दीजिए। इनके ही पूर्व मंत्री है बृजमोहन अग्रवाल जी, इनके ही विधायक है राजेश मूणत जी। प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर, गोलीकांड को लेकर कितने खरी खोटी सुना है, अखबारों की सुर्खियां रही है। हमसे पूछते मुद्दा क्या है, अरे मुद्दा तो बहुत सारे हैं। छह महीने में छह साय सरकार की मैं छह बड़े मुद्दे बताऊंगा। द्विवेदी जी आपको दो मिनट दीजिएगा। बलौदाबाजार की जो घटना हुई है ये भूतो और भविष्य में कभी नहीं होगा जो इस निकम्मी सरकार में हुई है। पहली घटना, बिगड़ी कानून व्यवस्था, हर ग, हर गली चौक चौराहे पर अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं, चाकू लेकर घूम रहे हैं, बंदूक लेकर घूम रहे हैं, लगातार घटनाएं हो रही है।
संक्षेप में सर, संक्षेप में जल्दी जल्दी बता दीजिए आप।
इसकी दूसरी घटना है जो जंगल राज कायम हो चुका है।
जी।
जी।
तीसरी तीसरी महंगी बिजली हमारी सरकार के दौरान इस प्रदेश के चौवालीस लाख उपभोक्ताओं को राहत मिलता था, उनके पचास हजार से सत्तर हजार पांच साल बचे थे। हालात यह है कि अभी पहले महीने में लोगों को पांच पांच हजार रुपये देना पड़ रहा है।
चलिए मैं लौटता हूं, आप दूसरे राउंड में बता दीजिएगा, तीन तीन विषय और बता दीजिएगा।
खाद के संकट से किसान जूझ रहे हैं, महतारी वंदन योजना में लोगों को ठगा गया है, मलेरिया डायरिया से लोगों की मौत हो रही है।
जी, दूसरे राउंड में आप बता दीजिएगा।
इनके तो इतने मुद्दे हैं, इनके खुद के नेता विरोध कर रहे हैं, हमसे मुद्दा पूछते हैं।
जी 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 जी। आ, होता सर आ, ये बताइए, जैसा आपने अभी कहा कि बृजमोहन जी की कमी आ, खटकेगी, खलेगी इस बार, कि एक ऐसा नेता जो कई बार विपक्ष को अपनी वक्तृत्व कला और अपने अनुभव के अनुभव की लहर में बहा के अपने साथ ले जाता था, वो नेता नहीं है। बट इट इज़ ऑल्सो एक अपॉर्चुनिटी है सर ये आ, उन बीजेपी नेताओं के लिए जो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर सकते हैं इस सत्र में। कश्यप जी को जिम्मेदारी संसदीय कार्य मंत्री की दी गई है, फ्लोर मैनेजर हैं अब वो, तो संभालें अच्छे से फ्लोर। तो एक अवसर भी है मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी के लिए भी एक मजबूत अवसर है कि वो अपनी शालीन और बहुत ही डिग्निफाइड इमेज के साथ एक धारदार मुख्यमंत्री की छवि को भी एक अलग अंदाज में पेश करें। तो बीजेपी के लिए एक बड़ा अवसर है ये, इस इस रूप में भी देखते हैं आप इसको।
देखिए, दो बातें हैं। जो पहली बात है कि जब राजेश मूणत मंत्री थे, कुछ बोल दिए थे सदन में, कांग्रेसियों ने उनको बॉयकॉट कर दिया, बोले ना उनको सवाल पूछेंगे ना उनका कोई जवाब हम सुनेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सदन में जब तक राजेश मूणत खड़े होते थे विपक्ष बहिर्गमन कर लेती थी।
हम्म।
बृजमोहन जी ने उसकी पहल की, अब बोले नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए हमारे किसी मंत्री को। मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि आज बीजेपी में सब डर रहे हैं कि कांग्रेस के साथ अगर दोस्ती रखेंगे तो पार्टी के नजरों में कहीं दिक्कत ना हो जाए, और यही कारण है कि सब दूरी बनाते हैं विपक्ष से।
हम्म हम्म।
बृजमोहन जी क्योंकि रायपुर के भी रहे, लंबे अरसे से रहे, और वो जानबूझ के विपक्ष के साथ दोस्ती रखते थे। जो भी अभी बनेगा, पहली बात है पार्टी उनको उतनी आजादी देनी चाहिए और उनकी व्यक्तित्व ऐसी होनी चाहिए कि वो कांग्रेस के साथ भी उतना बेहतर समन्वय उनका हो, रिलेशन हो। ये फ्लोर मैनेजमेंट की तरीका है। अब पार्लियामेंट में भी हमने यही देखा है, जब जो ये जो बहुत जरूरी होता है, इसके लिए पार्टी कितनी तैयार है, पहली बात।
बहुत सुंदर बात है जी, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी जी।
और दूसरी बात है कांग्रेस कितनी तैयार है कि किसी नए नेता को, जो नेता प्रतिपक्ष के साथ हो या दूसरे तरफ, देखिए कांग्रेस में भी दो तीन दूरी जो उनकी है गुटबाजी है। अगर आप नेता प्रतिपक्ष के साथ रहेंगे तो भूपेश बघेल नाराज, भूपेश बघेल के साथ रहेंगे कोई और गुट नाराज, तो ये सबके साथ समन्वय बनाने वाला एक ऐसा व्यक्ति चाहिए और थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन पार्टी अगर स्ट्रेटेजी सोचेगी, इसी तरह का कोई चीज को रखेंगे, हो सकता है हो जाए, लेकिन फिलहाल तत्काल में मुझे उसका कमी दिख रही है।
बिल्कुल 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 सर, आपने ठीक कहा। और हमने पहले भी नब्बे के दशक की राजनीति में भी देखा है कि हरकिशन सिंह सुरजीत मार्क्सवादी communist party, Amar Singh Samajwadi party, Pramod Mahajan Bharatiya Janata party, जो बहुत ही सुंदर समन्वय करते थे, लेकिन 2014 के बाद एक कन्फ्रंटेशनिस्ट पॉलिटिक्स का एक चेहरा उभरा है, जहां बहुत निर्ममता से दोनों पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर प्रहार करते हैं और ये लोकतंत्र की वो तस्वीर नहीं है जो तस्वीर खूबसूरती पैदा करती है और विश्वास पैदा करती है। आ, सुंदरानी जी, यही सवाल बड़ा है, लेकिन मुझे लगता है कि लीड लेने का एक बढ़िया हो सकता है खुद मुख्यमंत्री इस भूमिका में हमें नजर आए, क्योंकि उनकी शालीन छवि, सबको साथ लेकर चलने का भाव, रिलैक्स रहने की प्रवृत्ति, और सदन के नेता हैं तो जाहिर तौर पर सदन के व्यवस्थित संचालन का एक बड़ा दायित्व अध्यक्ष के बाद सदन के नेता यानी मुख्यमंत्री का है। जी
नहीं, निश्चित रूप से शरद जी, हमारे जो नेता हैं विधानसभा में, छत्तीसगढ़ विधानसभा में, आदरणीय विष्णुदेव साय जी सरल सौम्य व्यक्ति है और विपक्ष को साथ लेके चलने की क्षमता है। केंद्रीय मंत्री रहे, लंबा अनुभव रहा है, लंबा उनका राजनीतिक इतिहास रहा है और वो किसी के प्रति द्वेष नहीं रखते, विपक्ष को साथ में लेके चलने की क्षमता के साथ वो काम करेंगे। मैं निश्चित मानता हूं कि पिछले पाँच साल जो प्रदेश में सरकार रही वो कभी भी विपक्ष को साथ में लेके नहीं चली, बल्कि केंद्र से भी टकराहट का काम किया। आज मैं मुझे गर्व होता है माननीय विष्णुदेव साय जी को कि दिल्ली जाकर बार बार नई नई योजनाओं को, चार रेल परियोजनाओं को स्वीकृति दिला के लाए, कई सारे सड़कों के काम के की बात करके आए और उसका परिणाम भी शीघ्र हमको मिलेगा।
चलिए, तो वो निभाएंगे ये जिम्मेदारी।
फोर लाइन वगैरह बनाने की बात, अयोध्या से कनेक्टिविटी बढ़ाने की बात, तो इस दिशा।
सर वक्त कम है इसलिए मैं अधिक समय माफी चाहूंगा, नहीं दे पाऊंगा आपको। ठाकुर साहब, बहुत कंक्लूडिंग रिमार्क आपका, फिर मैं वाइंड अप करूंगा। जी, बहुत कम वक्त है तो संक्षेप में बोलिएगा प्लीज।
जो सरकार के लोग दिल्ली गए थे ना द्विवेदी जी, सूत्रों से पता चला है उनको तो खूब डांट और फटकार पड़ी हुई है। और जिस प्रकार से दिल्ली से आते ही अधिकारियों की जो ट्रांसफर हो कर दिया गया ना, ये समझ में आता है कि ये काम लाने तो नहीं गए थे, अधिकारियों के ट्रांसफर करने की सूची को अनुमोदन कराने गए थे, ऐसा समझ में आता है। और जितने भी अभी सुंदरानी जी ने कहा कि ये योजना लेकर आए हैं, वो तो प्रधानमंत्री जी पहले घोषणा कर दिए थे, उसमें एक ईंट अभी तक लगा नहीं है। तो ये प्रदेश की जनता को गुमराह न करे, पूरी तरीके से सरकार असहाय हो गई है, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, कानून का मामला हो, शिक्षा का मामला हो या वन विभाग का मामला, हर मामले में शासकीय कर्मचारी आंदोलन कर रहे हैं। तो पूरी तरीके से असहाय सरकार है और कांग्रेस एक मजबूत विपक्ष के तौर पर इस प्रदेश की जनता को उठाएगी।
चलिए,
हम इनसे आग्रह करते हैं कि ये माइक को म्यूट करके नहीं भागेंगे, विपक्ष की आवाज को सुनेंगे और सदन में हंगामा नहीं करेंगे।
आपने तो होता सर की बात को चरितार्थ कर दिया कि राहुल गांधी आपके जहन में रहेंगे और माइक म्यूट करने का मसला तथाकथित रूप से आपने यहाँ उठा दिया है।
मैं जब अपने सीनियर से सुनता था कि अविभाजित Madhya Pradesh में अर्जुन सिंह का वक्तृत्व जब होता था तो सदन सुनता था, जब सुंदरलाल पटवा बोलते थे या विक्रम वर्मा बोलते थे तो सदन ठहर कर सुनता था। और बहुत पहले सुने तो होमी दाजी जी का जो एकमात्र वामपंथी दल के विधायक बाद में राम लखन शर्मा जी रहे, उनको सुनने के लिए लोग ठहरते थे और नोट्स लेते थे कि होमी दाजी बोल रहे हैं। ये परंपरा हमारे सदन की थाती है, एक बहुत मूल्यवान चीज है। बनवारी लाल अग्रवाल जी को एक प्रशिक्षु पत्रकार के नाते मैंने Madhya Pradesh विधानसभा में सुना है और क्या बोलते थे धारा प्रवाह और क्या डिबेट्स होती थी। बृजमोहन जी की बात करें, प्रेम प्रकाश जी की बात करें, अजीत जोगी जी की बात करें, तमाम बड़े नेता जो हैं वो सुनहरा दौर भी लौटे, आक्रामकता भी बरकरार रहे, लेकिन उसके साथ ऐसे चेहरे भी रहे जो प्रेशर कुकर की सीटी की तरह तनाव को सीटी बजा के तुरंत निकाल भी दे, जिससे सदन में गतिरोध ना बने। और जो एक मिनट की कार्रवाई पर एक लाख रुपए खर्च होते हैं और पूरा प्रदेश उस समय सदन की कार्रवाई के लिए सरकारी अमले कार्य करते हैं, सदन चले। सदन चलेगा तो जनता की आवाज गूंजेगी और लोकतंत्र के मंदिर की घंटियां अबाधित रूप से बजती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आगे देखिए आ, हमारा एक्सक्लूसिव बुलेटिन प्राइम टाइम, हमारी सहयोगी अनुपमा अनुपमा खोबरे के साथ एक अलग अंदाज में जरूर देखिए, बहुत ही दिलचस्प है, खबरों का एक पूरा नेटवर्क है हमारे इस खास प्राइम टाइम बुलेटिन। नमस्कार।